होली के त्यौहार पर एक Propaganda जो है वो देश भर में फैलाया जा रहा है हिंदुओं को आपस में लड़ाने के लिए, भड़काने के लिए। तो उस Propaganda के विषय में आज मैं बात करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको वो कहानी बताता हूँ कि किस तरह की एक कहानी जो है वो सनातन कल्चर के खिलाफ, हिंदू धर्म के होली त्यौहार के खिलाफ फैलाई जा रही है। तो बहुत सारे हमारे जो शेड्यूल्ड कास्ट के भाई बहन हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब के भाई बहन हैं, उनके बीच में कुछ लोग जाकर ये Propaganda फैला रहे हैं। कुछ इस तरह की फेसबुक पोस्टें भी लिखी जा रही हैं कि जो होली है वो जो होलिका का दहन होता है वो होलिका असल में शेड्यूल्ड कास्ट थी, हिरणाकश्यप शेड्यूल्ड कास्ट राजा था। और उस कहानी में ये बताया जाता है कि जो prahlad था वो prahlad को ब्राह्मणों ने, अपर कास्ट लोगों ने नारद मुनि के माध्यम से भड़का दिया और उसके बाद जो वो अच्छा राजा था हिरणाकश्यप, उसके राज्य में prahlad जो है वो गलत सलत काम करने लगा, शराब पीने लगा और और भी गलत चीज़ों को करने लगा। और उसके बाद जब उस राजा ने उसे रोकना चाहा तो उसने उसके खिलाफ भी बुरा भला खा कहा। और उसके बाद फिर आगे जाकर ये लोग इस Propaganda कहानी को बढ़ाते हैं और कहते हैं कि जो होलिका थी वो उसकी बहन थी जो है हिरणाकश्यप की, और वो भी शेड्यूल्ड कास्ट से आती थी। तो जब वो इसको समझाने के लिए गई prahlad को, तो ब्राह्मणों ने उसे बता दिया कि वो खेत में कहीं छुपा है। और फिर वो जब आगे जाती गई जाती गई तो वहाँ पर उसका बलात्कार किया गया अपर कास्ट द्वारा। और बलात्कार करने के बाद सुबह चूँकि राजा को पता ना चले तो उसको जला दिया गया। तो इस कारण ये लोग होली मनाते हैं। और फिर एक और Propaganda story में कहानी जोड़ी जाती है कि वो अबीर का जो तिलक लगाया जाता है तो वो अवीर है। हिरण्यकश्यप ने फिर उन लोगों को जो बलात्कारी अपर कास्ट लोग थे उनके सर पर तलवार से अवीर लिख दिया तो वो अबीर लगाने लगे। और prahlad जो था उसने बाद में विष्णु जो थे वो अपर कास्ट के देवता थे, उनके मदद से हिरण्यकश्यप को मार के राज्य हड़प लिया। और ये सारी झूठी कहानियां वो लोग फैलाते हैं। तो इस तरह का एक Propaganda चल रहा है जो शेड्यूल कास्ट के हमारे भाइयों बहनों में फैलाया जा रहा है। उनको बताया जा रहा है कि ये जो हिरण्यकश्यप है वो दलित था, या जो ये होलिका थी वो दलित थी, prahlad जो है वो अपर कास्ट के साथ मिल गया था। तो आज ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये उस Propaganda को बस्ट करने के लिए बना रहा हूँ और जो सच है वो आप लोगों के सामने रखने जा रहा हूँ। तो दोस्तों सच क्या है वो जानने के लिए हमेशा हमको रूट पर जाना चाहिए, जो रूट कॉज है। जैसे यदि रामायण को आपको जानना है तो सबसे प्रमुख ग्रंथ है वाल्मीकि रामायण, भगवान श्री राम के विषय में जानना है तो। इसी तरीके से आपको यदि श्री कृष्ण के बारे में या अर्जुन पांडवों के बारे में जानना है तो महाभारत मूल ग्रंथ है।
तो इसी तरीके से यदि आपको होलिका की कहानी, हिरण्यकश्यप की कहानी, प्रहलाद की कहानी जाननी है तो मूल ग्रंथ है भागवत पुराण। तो जब हम भागवत पुराण में जाते हैं तो भागवत पुराण में ये जो Propaganda फैलाया जा रहा है कि हिरण्यकश्यप जो है वो शेड्यूल्ड कास्ट था और दलित था और उसको ब्राह्मणों ने मारा, तो इसको मैं यदि आपको सच्चाई बताना चाहूँ तो असल में हिरण्यकश्यप खुद ब्राह्मण था। तो ये कहानी कहाँ से आती है यदि मैं आपको बताऊं तो भागवत पुराण के अंदर जो कश्यप ऋषि हैं, कश्यप ऋषि जो हैं वो ब्राह्मण थे, हम सभी जानते हैं। कश्यप ऋषि की एक पत्नी थी दिति। तो दिति जो है वो दक्ष प्रजा की बेटी, राजा की बेटी थी।
प्रजापति प्रजापति जो।
तो दिति और ऋषि कश्यप इन दोनों को जो है वो हिरण्यकश्यप और हिरण्याक्ष नाम के बच्चे हुए। तो असल में सुर भी उनको ही हुए हैं, अदिति को असुर हुए हैं, इधर असुर हुए हैं। तो दोनों ही तरफ की जो लीनिएजेस हैं वो कश्यप से ही चलते हैं। तो कश्यप ब्राह्मण है, दिति ब्राह्मण है, दिति के जो पिता हैं वो वो भी ब्राह्मण है, दक्ष प्रजापति। तो फिर हिरण्यकश्यप कैसे शेड्यूल्ड कास्ट हो गया? तो असल में ये झूठी कहानी एक फैलाई जाती है। खैर अब हम लोग आगे आते हैं इस कहानी में क्या है कि हिरण्यकश्यप जो है वो इनका बेटा होता है और हिरण्याक्ष भी। और इनके यदि पूर्व जन्म की भी कहानी पर जाएं तो वहां पर पुराणों में वो कहानी भी आती है कि असल में ये दोनों पहले जय और विजय थे जो भगवान विष्णु के द्वारपाल थे। जब उनने सनत कुमारों को अंदर नहीं जाने दिया था तो सनत कुमारों ने उन्हें श्राप दिया था कि तुम पृथ्वी लोक पर चले जाओ। तो उस समय जब इन्होंने माफी मांगी तो विष्णु भगवान ने कहा कि मैं तुम्हारा उद्धार करूंगा। तो हिरण्याक्ष नाम का जो व्यक्ति था, हिरण्याक्ष राक्षस ने सबसे पहले जन्म लिया और फिर वो तपस्या कर कर ताकतवर हुआ और वो जब पृथ्वी को नष्ट करने लगा तो उस समय वाराह अवतार के रूप में भगवान विष्णु ने ही उसका उद्धार किया। इसी तरीके से अब आई बारी हिरण्यकश्यप की। तो हिरण्यकश्यप भी जब प्रहलाद पेट में था उसकी पत्नी के, तो हिरणा कयाधु नाम जो थी तो उसकी पत्नी का, तो कयाधु के पेट में जब प्रहलाद था तब हिरण्यकश्यप तपस्या करने गया। तो हिरण्यकश्यप का विष्णु भगवान से दुश्मनी हो गई, क्योंकि उसने जो है ये देखा था कि उसके भाई जो है उसकी जो डेथ हुई उसका कारण जो है वराह अवतार बने, तो उसने विष्णु भगवान को हराने के लिए ये तपस्या करनी शुरू करी। तो उसने तपस्या जब करी तो इंद्र भगवान और इंद्र देवता और बाकी देवता जो हैं वो उन्हें मालूम चल गया कि ये जो है ये असुर है, राक्षस है, ये गलत डायरेक्शन में जो है वो तपस्या कर रहा है। तो उनने सोचा इस समय इसके घर पर अटैक किया जाए। तो जब वो घर पर अटैक करने गए तो नारद मुनि ने उनको रोक दिया और नारद मुनि ने हिरण्यकश्यप की जो पत्नी थी कयाधु उनको अपनी शरण में ले लिया और उनको और उनकी संतान जो प्रहलाद पेट में था उनकी रक्षा की।
तो prahlad की रक्षा करी और जब तक हिरण्यकश्यप की तपस्या चली तब तक वो नारद मुनि की शरण में रहे। तो नौ महीने जब वो पेट में रहा prahlad, तो उसने भगवान विष्णु के गीत नारद मुनि के मुंह से सुने, सारी उसने संस्कार लिए, तो उस समय वो संस्कारित हो गया वहां पर। तो जब ये हिरण्यकश्यप को ब्रह्मा जी से वरदान मिला तो उसने पहले तो अमरत्व मांगा जो ब्रह्मा जी ने नकार दिया। उसके बाद फिर उसने कहा कि अमरत्व यदि नहीं मिल सकता तो ऐसा वरदान दीजिए कि मैं ना दिन में मरूं, ना रात में मरूं, ना सुबह ना शाम को, ना कोई पुरुष मार सके, ना स्त्री मार सके, ना जानवर मार सके, ना जीव, ना घर के बाहर मरूं, ना अंदर। इस तरह का एक वरदान मांगा कि वो अमर तरह के तरह का ही लगभग हो जाए। तो ब्रह्मा जी ने वो वरदान उसे दे दिया। उसके बाद उसने सारी पृथ्वी पर हाहाकार मचा दिया, लोगों पर अत्याचार करे, सारे देवताओं की पूजा बंद करवा दी, सबकी पूजा बंद करवा दी और खुद की पूजा शुरू करवा दी। तो बहुत से लोग इससे नाराज हुए, दुखी हुए, लेकिन वो इतना ताकतवर हो गया था कि कोई देवता भी उसे नहीं मार पा रहे थे। अब ऐसे समय में जो prahlad था, prahlad ने, चूंकि मैं बता चुका हूं कि नारद मुनि के साथ शुरू में वो रह चुका था, तो नारद मुनि के कारण उसके मन में भगवान विष्णु के प्रति श्रद्धा थी। तो जब उसने वो श्रद्धा बतानी शुरू की तो हिरण्यकश्यप ने उसे ही मारने के लिए उसके पीछे पड़ गया। बोला मेरी पूजा करो, विष्णु की पूजा नहीं करो। तो उसने कई बार अपने बेटे को मारने का प्रयास किया, लेकिन वो बच्चा बचता गया। तलवार से काटा तो तलवार फूल बन गई, कई बार किसी ने तीर मारा तो तीर भी से भी वो नहीं मरा, पहाड़ से फेंकने पर भी भगवान विष्णु ने उसे बचा लिया। तो उसके बाद जो है हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन को बुलाया जिसका नाम था होलिका। अब आप देखिए, हिरण्यकश्यप चूंकि ऋषि कश्यप का बेटा बेटा है तो वो भी ब्राह्मण है, और हिरण्यकश्यप जो है, हिरण्यकश्यप जो ऋषि कश्यप है उनकी पत्नी जो है वो भी दिति जो है वो भी ब्राह्मण थी। तो हिरण्यकश्यप का बेटा जो है prahlad वो भी ब्राह्मण हुआ, और हिरण्यकश्यप का जो बहन है होलिका वो भी ब्राह्मण हुई। तो ये जो Propaganda फैलाया जाता है कि ये शेड्यूल्ड कास्ट था और ये ब्राह्मण था, वो कुछ नहीं है, एक ही परिवार की कहानी चल रही है। तो अब होलिका ने जो है, होलिका को वरदान प्राप्त था कि वो जलेगी नहीं। कुछ पुराणों में ऐसा है कि उसके पास ऐसा वस्त्र था जो जिसके थ्रू वो जलती नहीं थी। तो उसने हिरण्यकश्यप को परेशान देखा तो उसने कहा कि क्या हुआ, तो उसने कहा मुझे अपने बेटे को मारना है लेकिन वो मर नहीं रहा है। तो होलिका ने कहा कि मैं जलती नहीं हूं तो मैं इसको लेकर आग में बैठ जाऊंगी, वो जल जाएगा। तो होलिका के साथ prahlad को आग में एक बहुत बड़ा एक वो बनाया गया, एक उसके अंदर कंडों का और लकड़ियों का, उसके अंदर उसको बिठा दिया गया। अब उसने भगवान श्री विष्णु का नाम लेना शुरू किया। तो जब भगवान विष्णु का नाम लेना उसने शुरू किया prahlad ने, तो उस समय हुआ ये कि होलिका उल्टा जल गई और prahlad बच गया।
तो होलिका जल गई तो बुराई जो है वो जल गई और अच्छाई रह गई। इसी बुराई को अपनी को जला देना और अच्छाई को अपना लेना, इसी के रूप में जो है वो सनातन धर्म का त्यौहार होली मनाया जाता है, जिसको चारों वर्णों के लोग मनाते हैं, किसी भी कास्ट के लोग हों वो मनाते हैं। और उसका मूल स्वभाव, मूल स्वरूप यही है कि बुराई को त्याग देना और अच्छाई को अपना लेना। तो ये जो कहानी है कि वो दलित थी होलिका, या हिरण्यकश्यप दलित था, या और प्रहलाद ब्राह्मण था, या ब्राह्मणों ने प्रहलाद को भड़काया, या प्रहलाद बुरा था, ये सारी की सारी कहानी झूठी है। तो कहानी इस तरह से चलती है कि जब उसने अपने बेटे को मारने का प्रयास किया, वो नहीं मार पाया, फिर होलिका भी जब जल गई तो उसने फिर उसको पीटना शुरू करा प्रहलाद को, और फिर उसने प्रहलाद से पूछा कि बता कौन है भगवान, मैं हूँ या विष्णु? तो प्रहलाद ने फिर कहा भगवान विष्णु ही हैं जो सब जगह हैं। तो उसने कहा हिरण्यकश्यप ने, क्या वो इस खंबे में भी हैं? तो उसने कहा हाँ इस खंबे में भी हैं। तो फिर उसने कहा निकाल के दिखा। तो उसने जब गदा से प्रहार किया खंबे पर हिरण्यकश्यप ने, तो उसमें से नरसिंह अवतार निकल कर आया भगवान विष्णु का, जो ना पुरुष था, ना स्त्री था, ना जानवर था, ना मनुष्य था, और वो खंबे में था। तो चूंकि वो जो होता है दरवाजे के पास, तो वो ना घर के अंदर था ना बाहर था, उस समय ना दिन था ना रात थी, पहर बदल रहा था। तो वैसा एक समय आ गया जो उसके पूरे के पूरा जो आशीर्वाद मिला हुआ था हिरण्यकश्यप को, वो आशीर्वाद असल में टूट रहा था वहां पर। तो उस समय में उसको अपने, क्योंकि वो धरती पर रखने पर भी नहीं मर सकता था, आसमान में भी नहीं, तो उसको अपनी जांघों पर रखकर और चीर दिया नरसिंह अवतार ने। तो इस तरह से हिरण्यकश्यप की मृत्यु होती है। और हिरण्यकश्यप की मृत्यु के बाद प्रहलाद को राजा बनाया जाता है। तो अब आप देखेंगे कि प्रहलाद भी दैत्य है, मतलब दिति का पुत्र है, दैत्य है, असुर है, लेकिन उसके गुण अच्छे हैं, उसका चाल चलन अच्छा है, तो प्रहलाद राजा रहता है और कई वर्षों तक प्रहलाद राजा रहता है और असुर होने के बाद भी उसको भगवान विष्णु कुछ नहीं करते हैं। तो इस तरीके से ये पूरी की पूरी एक कहानी है जिसमें कश्यप ऋषि से यदि हम बात करें, उनकी जो वाइफ है दिति उनकी बात करें, या उनके पिता की बात करें जो, जो है, या फिर हम इनके बेटे हिरण्यकश्यप की बात करें, होलिका की बात करें, प्रहलाद की बात करें, तो ये सभी ब्राह्मण कुल के लोग हैं। तो यहाँ पर एक Propaganda के तहत दलितों को भड़काना, उनके मन में ये भाव डालना बहुजन समाज के मन में कि अपर कास्ट ने तुम्हें मारा, होली का बलात्कार हुआ, और ये सब झूठी कहानियां फैलाना सिर्फ एक एट्रोसिटी लिटरेचर और एक Propaganda का हिस्सा है। और ये वो लोग फैला रहे हैं जो लोग हिंदू धर्म के लोगों को कन्वर्ट करना चाहते हैं दूसरे धर्म में। तो ये इस तरह की झूठी भ्रामक कहानियां ना सिर्फ होली पर सुनाते हैं, बल्कि महिषासुर और दुर्गा जी के विषय में भी इसी तरह की अनर्गल बातें करते हैं, इसी तरह की अनर्गल बातें भगवान राम और कृष्ण के बारे में भी करते हैं। तो आपको इस Propaganda को समझना चाहिए।
तो मैंने आपको बता दिया कि यदि होलिका की कहानी, हिरण्यकश्यप प्रहलाद की कहानी पढ़ना है तो भागवत महापुराण इसका प्राइमरी ऑथेंटिक सोर्स है। और कोई भी शोधकर्ता जब रिसर्च के बेस पर बात करता है तो प्राइमरी सोर्स पर वो बात करेगा। वो प्राइमरी सोर्स के अंदर क्लियरली मेंशन्ड है कि ये सभी के सभी जो हैं वो ब्राह्मण कुल में कश्यप ऋषि की संतानें हैं। तो कहीं पर भी किसी का दूसरे वर्ड में होना या दूसरी कास्ट में होना मेंशन्ड ही नहीं है और कहीं पर कोई ऐसा रेफरेंस नहीं मिलता है जो कहानी ये लोग जो हमारे समाज के लोगों को भड़काने के लिए फैला रहे हैं। तो इस तरह की कहानी और Propaganda में आप लोग ना आए। और इस वीडियो को बनाने का मकसद भी यही है कि जो भी लोग इस तरह की बातें आपके समक्ष करें उन लोगों को ये वीडियो दिखाएं और उनको बताएं कि ये ऑथेंटिक सोर्स है भगवत पुराण, आपका क्या सोर्स है। ये लोग कहीं कोई आर्टिकल लिख देते हैं अपने मनगढ़ंत कहानियों का, फिर उसको कोट करके दूसरा आर्टिकल लिख देता है, तीसरा उस पर वीडियो बना देता है, चौथा किताब लिख देता है, फिर उस किताब को कोट करके आर्टिकल लिखते हैं। इस तरह से एक झूठी कहानियों का पूरा नैरेटिव ये लोग गढ़ देते हैं जो कि सनातन कल्चर और संस्कृति के खिलाफ है। लेकिन जब आप इसको डिबंक करना चाहते हैं, तोड़ना चाहते हैं, तो सिर्फ सच्चाई के लिए आपको एक शास्त्र उठाना पड़ता है। एक ग्रंथ उठाइए जहाँ से ये कहानी निकली है और वहाँ से पूरा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। तो यही विषय मुझे आज लेना था कि होलिका पर, होली पर जो Propaganda एक चल रहा है कि होलिका दलित थी, हिरण्यकश्यप दलित था, ये सारा का सारा झूठ है। ये एक ही ब्राह्मण परिवार की पूरी कहानी है जिसमें प्रहलाद अच्छा था तो वो बच गया, उसने राज किया, उसको ना देवताओं ने परेशान किया बाद में, ना ही भगवान विष्णु या तीनों त्रिदेव से उसका कोई संघर्ष हुआ। और जो बुरे लोग थे हिरण्याक्ष और हिरण्यकश्यप, उन दोनों का ही वध भगवान के हाथों हुआ और वो भी निहित था क्योंकि वो पहले जय विजय थे और उनका उद्धार भगवान के हाथों ही होना लिखा था, इसलिए ये सारा का सारा पूरा हुआ। तो ये पूरी कहानी है। इसके अलावा कोई दूसरी कहानी जो है जो वो लोग सुना रहे हैं उसमें कहीं कोई सच नहीं है, उसका कोई रेफरेंस नहीं है, कहीं कोई उसका प्रूफ नहीं है। तो कोई भी इस तरह से आपको बरगलाने या भड़काने का प्रयास करे तो उसकी बातों में ना आए और इस सच्ची कहानी को लोगों के सामने पेश करें। तो यही आज मुझे आप लोगों से कहना था। धन्यवाद।